दोस्तों कैसे हैं आप सब, आज की इस नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का ये हमारा वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला है। दोस्तों अभी जिला सहकारी बैंक के सभी ग्राहकों को नया डेबिट कार्ड दिया जा रहा है और उसका पिन आपको डायरेक्ट एटीएम मशीन में जाकर बनाना पड़ेगा। हमारे बहुत सारे भाइयों को एटीएम कार्ड का नया पिन बनाना नहीं आता, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं jila sahkari kendriya bank के नए डेबिट कार्ड का पिन कैसे बनाना है। तो दोस्तों आज मैं आपको लाइव डेमो के साथ एटीएम मशीन पर जाकर बताने वाला हूं कि आप इसका पिन कैसे सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसा वीडियो आपको पूरे यूट्यूब में देखने के लिए नहीं मिलेगा, तो इस वीडियो के एंड तक बने रहें, कोई भी पार्ट स्किप बिल्कुल भी ना करें। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को अभी से लाइक कर दे। हेलो गाइस, मैं हूं rahul verma, स्वागत है आपका हमारे चैनल technical cg boy में। सीधी बात नो बकवास। तो चलिए कुछ नया जाने। दोस्तों ये है jila sahkari kendriya bank का ऑफिशियल एटीएम मशीन और अभी मैं एटीएम मशीन पर हूं। और दोस्तों आज मैं आपको लाइव डेमो के साथ नए एटीएम कार्ड का पिन जनरेट करके दिखाने वाला हूं। दोस्तों यहां पर जब मैंने ब्रांच से इंक्वायरी किया कि नए एटीएम डेबिट कार्ड का पिन कैसे बनाना है, तो वहां से मुझे जानकारी दिया गया कि दोस्तों आप jila sahkari kendriya bank के एटीएम या फिर डेबिट कार्ड का पिन आप जिला सहकारी एटीएम मशीन पर ही बना सकते हैं। यहाँ पर आप जैसे PNB, bank of Baroda, SBI इन सब बैंक के एटीएम मशीन पर इस डेबिट कार्ड का पिन सेट नहीं कर पाएंगे। वहाँ ब्रांच में मुझे बताया गया कि आप सिर्फ और सिर्फ jila sahkari kendriya bank के ऑफिशियल एटीएम मशीन पर ही इस डेबिट कार्ड का पिन सेट कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों लाइव डेमो के साथ देखते हैं इसका पिन कैसे बनाया जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों आपको अपना डेबिट कार्ड एटीएम मशीन में इंसर्ट करना है। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपना डेबिट कार्ड इंसर्ट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों आपको अपना लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेना है, तो मैं इंग्लिश सिलेक्ट कर लेता हूँ। फिर दोस्तों यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा क्रिएट न्यू पिन पर, तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्लिक करना है। फिर दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको अपने अकाउंट नंबर का लास्ट 6 डिजिट यहाँ पर इंटर करना है। अपने अकाउंट के लास्ट 6 डिजिट आपको पीछे से काउंट करके डाल लेना है। तो जैसा कि मैं यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर डाल देता हूँ। दोस्तों आप जब भी पिन बनाने जाएं तो अपना अकाउंट नंबर या फिर पासबुक साथ में ज़रूर रखें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने अपने अकाउंट नंबर का आखिरी 6 अंक यहाँ पर फिल कर दिया है। उसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको आपके OTP के लिए बोला जा रहा है। तो दोस्तों आप जब भी पिन बनाने जाते हैं तो आपको अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर भी साथ में रखना ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों उसमें OTP आता है। तो यहाँ पर आपको बोल रहा है दोस्तों जैसे ही आप कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक OTP चला जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको OTP लेने के लिए कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर 6 डिजिट का OTP चला जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको उस 6 डिजिट का OTP को एंटर करना है।
दोस्तों जैसे आप 6 डिजिट का OTP enter यहाँ पर करेंगे, फिर आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। दोस्तों जैसे आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपके सामने नया विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों बोल रहा है please enter your new 4 digit pin. तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपना मनपसंद 4 अंक का पिन बना लेना है। दोस्तों यहाँ पर आपको अपना नया पिन 4 अंक का सिलेक्ट कर लेना है, जो आपको हमेशा याद रहे। दोस्तों जैसे आप 4 अंक टाइप करेंगे, एक बार आपको और डालने के लिए बोला जाएगा। तो दोस्तों सेम पिन आपको एक बार और डालना है। जैसे आप इंटर करेंगे दोस्तों, आपका ATM का पिन प्रोसेसिंग में चला जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपका कार्ड प्रोसेसिंग में चला गया है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है, घबराना बिल्कुल भी नहीं है। और दोस्तों आपको आपके सेफ्टी के लिए बता दूँ, अपने ATM card का नंबर किसी को भी ना बताएं, एक्सपायरी डेट नंबर किसी को भी ना बताएं और अपना CVV number किसी को भी ना बताएं और अपना ATM pin गोपनीय रखें, मतलब एकदम सिक्योरिटी के साथ रखें। किसी को भी अपना ATM card का पिन, OTP और एक्सपायरी डेट नंबर किसी को भी कुछ डिटेल्स नहीं देना है। दोस्तों कोई भी आपसे कॉल करके कुछ पूछता है तो आपको कोई भी अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन किसी के साथ शेयर बिल्कुल भी नहीं करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा डेबिट कार्ड का पिन सेट हो चुका है। और जैसे ही ATM machine का ग्रीन लाइट ब्लिंक करता है, आपको अपना डेबिट कार्ड ATM machine से बाहर निकाल लेना है। तो ये दोस्तों हमारा पिन सेट हो चुका है।
दोस्तों अगर आज का ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुआ होगा तो इस वीडियो को आगे शेयर जरूर करें, क्योंकि दोस्तों आपके दोस्त लोग को भी पिन बनाना नहीं आता होगा तो ये वीडियो उनको आप शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हमारे चैनल पर banking से रिलेटेड वीडियोस आते रहता है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।